नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं शिखा धूरिया। उत्तर प्रदेश में सत्ता में वापसी के साथ ही योगी सरकार ने कार्रवाई करनी शुरू कर दी है। इसी कड़ी में उत्तर प्रदेश पुलिस में पचास साल से ज्यादा उम्र के पुलिस कर्मियों को अनिवार्य सेवानिवृत्ति दिए जाने की कार्रवाई भी शुरू कर दी गई है। यूपी पुलिस में कंपलसरी रिटायरमेंट स्कीम के तहत पुलिस कर्मियों की स्क्रीनिंग के आदेश जारी हो गए हैं। डीजीपी मुख्यालय के एडीजी स्थापना ने इस संबंध में सभी रेंज के आईजी, एडीजी और यूपी पुलिस के सभी यूनिट के डीजी को निर्देश जारी किया है कि इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को पचास साल पूरा करने वाले उन पुलिस कर्मियों को अनिवार्य सेवानिवृत्ति की स्क्रीनिंग कर ली जाए जिनका अब तक की नौकरी का ट्रैक रिकॉर्ड ठीक नहीं रहा है। दरअसल डीजीपी मुख्यालय ने बीते तीस नवंबर तक ऐसे पुलिसकर्मियों की लिस्ट मांगी थी, लेकिन कई जिलों और विभागों से उन पुलिसकर्मियों की सूची नहीं भेजी गई जो अनिवार्य सेवानिवृत्ति में आ रहे थे। ऐसे में डीजीपी मुख्यालय ने बीस मार्च तक ऐसे पुलिसकर्मियों की लिस्ट मांगी है। आपको बता दें कि इस रिपोर्ट के आधार पर दागी, भ्रष्ट और बैड वर्क और बैड कंडक्ट वाले पुलिसकर्मियों को जबरन रिटायर किया जाएगा। ये लिस्ट तैयार करने वाले अफसरों को रिमाइंडर भेजा गया है और अब इस काम को करने के लिए निर्देश दिए गए हैं। हर साल स्थापना विभाग ये कवायद करता है। पचास पार पुलिसकर्मियों की स्क्रीनिंग में उनकी ए सी आर यानी कि एनुअल कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। एनुअल कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट में कर्मचारियों के कार्य का मूल्यांकन, उनका चरित्र, उनका व्यवहार, कार्य क्षमता और योग्यता की जानकारी दी गई होती है। स्क्रीनिंग कमेटी अभी कर्मचारियों की ए सी आर देखती है, उसके आधार पर फैसला लिया जाता है। इस मामले में ए डी जी स्थापना का कहना है कि पुलिस की रूटीन कार्रवाई है जिसमें दागी और अक्षम पुलिसकर्मियों को चिन्हित कर अनिवार्य सेवानिवृत्ति दी जाती है। कहा जा रहा है कि अब चुनाव खत्म हो चुके हैं, कुछ दिनों में नई सरकार का भी गठन हो जाएगा। ऐसे में लटके हुए काम में तेजी आने वाली है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहें वनइंडिया हिंदी के साथ।